नमस्कार दोस्तों, आप लोगों ने मेरी वीडियोस में अक्सर सुना होगा कि विदेशी फंडिंग की बात होती है। कलाकार विदेशी फंडिंग लेते हैं और उनके इशारों पर काम करते हैं। ये विदेशी फंडिंग क्या है, कौन इसे देता है और कौन-कौन लोग इसे लेते हैं, इसके पीछे की वजह क्या है, इन्हीं सब के बारे में चर्चा करेंगे आज की इस वीडियो में। पहले बात करते हैं विदेशी फंडिंग क्या है। विदेशी फंडिंग वह फंड है या धन होता है जो देश के बाहर से आता है। यह पैसा किसी भी देश से आ सकता है, लेकिन अक्सर देखा जाता है कि ये पैसा जो है दुश्मन देशों से आता है। पाकिस्तान, बांग्लादेश और दुबई जैसे देशों से इस पैसे को भारत में हवाला के जरिए भेजा जाता है, यानी इसे काले धन के रूप में भारत भेजा जाता है। इस पैसे का उपयोग भी काले धन के रूप में ही किया जाता है, यानी जिसको ये पैसा दिया जाएगा वह ब्लैक मनी के रूप में ही दिया जाएगा। दूसरा सवाल कि दुश्मन देशों से इस पैसे को कौन देता है। इस पैसे को वह लोग देते हैं जो हमारे देश के अंदर कुछ गड़बड़ कराना चाहते हो, देश में दंगा कराना चाहते हो, हिंदू मुस्लिम के नाम पर नफरत फैलाना चाहते हो या किसी एक धर्म के खिलाफ कोई प्रोपेगेंडा चलाना चाहते हो। इन पैसों को आतंकवादी संगठन, आईएसआई और अंडरवर्ल्ड जैसे लोग भारत भिजवाते हैं, क्योंकि इन्हीं सबको देश में आतंक फैलाना होता है। तीसरा सवाल कि इसे कौन लोग लेते हैं। इस दो नंबर के पैसे को ज़रूरी नहीं कि सिर्फ फिल्मी कलाकारों को ही दिया जाता है। इन पैसों को किसी भी असामाजिक तत्व को दिया जा सकता है जो देश में गड़बड़ कर सके, लेकिन सबसे ज़्यादा इन पैसों को दिया जाता है फिल्मी कलाकारों को। फिल्मी कलाकारों में 80% कलाकार ऐसे हैं जो विदेशी फंडिंग लेते हैं। स्वरा भास्कर, अनुराग कश्यप, शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान, ऋचा चड्ढा और दीपिका पादुकोण या सैफ अली खान जैसे कलाकार जग जाहिर हैं। इनके अलावा भी ढेर सारे ऐसे कलाकार हैं जो विदेशों से पैसे लेते हैं और देश में या तो देश विरोधी बातें करेंगे, देश विरोधी काम करेंगे और एक धर्म के खिलाफ फिल्में या वेब सीरीज बनाएंगे। ये सारा पैसा एक साजिश के तहत भेजा जाता है ताकि देश में किसी भी तरह से देश को बदनाम कराया जा सके, भले ही वो सेलिब्रिटीज़ के बयानों से हो या सरकार के नाम पर बिना किसी वजह के दंगे फसाद से। देश में ऐसे कई दंगे हुए हैं जहां जांच में ये बातें सामने आई है कि पाकिस्तान और दुबई से एक धर्म के पास पैसा पहुंचाया जाता है ताकि दंगों के लिए हथियार खरीदे जा सकें। यानी देश को तोड़ना, देश की बदनामी करना ही इस विदेशी फंडिंग का मुख्य कारण होता है। विदेशी फंडिंग सबसे ज़्यादा बॉलीवुड में आती है। बॉलीवुड की फिल्मों में और वेब सीरीज में सबसे ज़्यादा बाहर देश का पैसा लगा होता है ताकि एक धर्म के खिलाफ उल्टी सीधी बातें दिखाकर लोगों को गुमराह किया जा सके।
आज के समय में विदेशों से आने वाली फंडिंग दाऊद इब्राहिम के अलावा अनिल मुसर्रत के द्वारा भी भेजी जाती है। आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा, सलमान खान की टाइगर थ्री और शाहरुख खान की पठान, इनमें जितना भी पैसा लगा हुआ है ये सारा का सारा विदेशों से आया हुआ है। इस विदेशी फंडिंग का दायरा अपने आप में बहुत बड़ा और ख़तरनाक है। विदेशों से जो पैसा आता है वो नकली नोटों के रूप में भी आता है ताकि उसे देश के अंदर फैलाया जा सके। यानी देश को किसी भी तरह से नुकसान पहुंचाने के लिए विदेशों से फंडिंग आ सकती है।